अयूब की पुस्तक अध्याय 42 तब अयूब ने यहवा को उत्तर दिया मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती यहां कौन है जो ग्यान रहित होकर युक्ति पर परदा डालता है परंतु मैंने तो जो नहीं समझा था वही कहा अर्थात जो बाते मेरे लिए अधीक कठीन और मेरी समझ से बाहर थी जिनको मैं जानता भी नहीं था मैं निवेदन करता हूँ सुन मैं कुछ कहूंगा मैं तुझ से प्रश्न करता हूँ तू मुझे बता दे मैंने कानों से तेरा समाचार सुना था, परंतु अब मेरी आखे तुझे देखती है, इसलिए मुझे अपने उपर गुरुना आती है, और मैं धूली और राख में पश्चाताप करता हूँ। और ऐसा हुआ कि जब यहवा ये बाते अयूब से कहे चुका, तब उसने तेमानी एलिपच से कहा, मेरा क्रोध तेरे और तेरे दोनों मित्रों पर भढ़कता है, क्योंकि जैसी ठीक बात मेरे दास अयूब ने मेरे विशे कही है, वैसी तुम लोगों ने नहीं कही। इसलिए अब तुम साथ बयल और साथ मेंधे काटकर मेरे दास अयूब के पास चाकर अपने निमित खुमबली चड़ाओ, तब मेरा दास अयूब तुम्हारे लिए प्रार्थना करेगा, क्योंकि उसी की मैं ग्रहन करूँगा, और नहीं तो मैं तुम में से तुम्हारी मु पज, शुही बिलदद और नापाती सोपेर ने जाकर यहूब की आग्या के अनुशार किया, और यहूब ने अयूब की प्रार्थना ग्रहन की, जब अयूब ने अपने मित्रों के लिए प्रार्थना की, तब यहूब ने उसका साराद्दुख दूर कर दिया, और जितना अयूब का पहले था, उसका दूगना यहूब ने उसे दे दिया, तब उसके सब भाई और सब बहने और जितने पहले उसको जानते पहचानते थे, उन सभों ने आकर उसके यहां उसके संग भोजन किया, और जितनी विपत्ति यहूब ने उस पर डाली थी, उस सब के विश उन्होंने विलाप किया और उसे शान्ती दी और उसे एक-एक सिक्का और सुनी की एक-एक बाली दी और यहवा ने आयूब के पिछले दिनों में उसको अगले दिनों से अधिक आशिश दी और उसके चवदह हजार भेड़ वक्रिया, छह हजार उन्ट, हजार जोड़ी बैल और हजार गधियों हो गई, और उसके साथ बेटे और तीन बेटिया भी उत्पन्न होई, इन में से उसने जेट बेटी का नाम तो यमीमा और दूसरी का कसिया और तीसरी का केरेन पुक रखा, और उस सारे देश में आईसिस्त्रिया कही नहीं थी, जो अयूब की बेटियों के समान सुन्दर हो, और उनके पिता ने उनको उनके भायों के संग ही संपत्ति दी, इसके बाद अयूब एक सो चालिस वर्ष जिवित रहा, और चार पिठी तक अपना वंश देखने पाया, निदान अयूब रुद्धावस्ता में दि